स्पेस एक्स्प्रोरेशन दुनिया के तमाम देशों के लिए हमेशा से आकर्शान का केंदर रहा है। रहसियों से भरपूर अंत्रिक्ष को जानने और समझने के लिए एस्ट्रोनोट्स अक्सर स्पेस मिशन पर जाते हैं। अंत्रिक्ष के ये सफर 2, 3, 4 या 6 महीने के भी हो सकते हैं। ऐसे में आपके जहन में ये सवाल जरूर आया होगा कि आखिरकार अंत्रिक्ष में जानेवाले एस्ट्रोनोट्स कहां रहते होंगे? क्या खाते पीते होंगे, कैसे सांस लेते होंगे, कैसे अपनी जिन्दगी की जरूरतों को पूरा करते होंगे इन सवालों के जवाबों को हम International Space Station यानी ISS के बारे में जानकर समझ सकते हैं जिसे खास तोर पर एस्ट्रोनोट्स की सोईधाओं का खयाल रखते हुए बनाया गया है International Space Station ने प्रम्मान के बारे में हमारी समझ का विस्तार करने में काफी एहम भूमी का निभाई है ऐसे में कुछ और सवालों के जवाब समझना बेहद जरूरी है कि आखिरकार International Space Station क्या होता है? International Space Station को कैसे बनाया गया? International Space Station का उद्देश्य क्या है? और International Space Station में एस्ट्रोनोट्स कैसे रहते हैं? इन तमाम सवालों के जवाब समझते हैं समझिये.com के इस एपिसोड में International Space Station यानी ISS अंत्रिक्ष में रहने के लिए एक आर्टिफिशल सेटिलाइट की तरह है जो हजारों मील प्रती घंटे की रफ्तार से धर्ती का चक कर काट रहा है ISS को बनाने के लिए साल 1998 में दुनिया की कई स्पेस एजेंसियां एक साथ आई अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा की अगवाई में ये मिशन शुरू हुआ रूस के एक रॉकेट की मदद से इस स्टेशन के पहले हिस्से को अंत्रिक्ष में भेजा गया फिर धीरे धीरे इसके अलग-अलग हिस्सों को भी स्पेस में भेजा गया इन हिस्सों को जोड़-जोड़ कर अंत्रिक्ष में ही इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाया गया 1998 में पहले लॉंच के बाद अगले दो साल में इस स्टेशन को बनाने का काम पूरा हो गया और 2 नवंबर सन 2000 को पहली बार यहां अंत्रिक्ष वैज्यानिक भी पहुँचे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को पृत्वी की निचली कक्षा यानि लो अर्थ और्बिट में स्थापित किया गया है यह पृत्वी से लगबग 400 किलोमीटर की उचाई परिस्थित है और तकरीबन 27,800 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से धर्ती की परिक्रमा करता है यानि स्पेस स्टेशन प्रती एक 90 मिनट में धर्ती का एक चक्कर लगाता है International Space Station धर्ती को एनलाइस करने के साथ ही स्पेस में रिसर्च करने के लिए काफी मददकार है इसके जरीए अंत्रिक्ष के रहसियों से परदा उठाया जाता है मसलन अंत्रिक्ष में रहने पर हमारे शरीर में क्या असर पड़ेगा इस दौरान हम जिन्दा कैसे रहेंगे ऐसे और ना जाने कितने बारीक सवालों के लिए रिसर्च जरूरी है ऐसी रिसर्च जो सिर्फ अंत्रिक्ष में रहकर ही की जा सकती है य एक एक स्पेशन है यह कह ही तरह की लेब है जिसमें आधी तक तो हजार तीन हजार से ज़्यादा एक्सपरिमेंट्स जो हैं फिलिक्स को ले के बाइयोजिक को लेंके और कब से कम 250 से जादा एस्टानॉट उननेस देशों के जा चुके है और आ चुके हैं यह एक स्पेस में एक तरह की लैब है जो जिसको की इस तरीके से रिशिया ने डिजाइन किया था जिसमें की जो हमरे एस्ट्रोनोट हैं वो वहां रह सकें एक एस्ट्रोनोट लगबग 120 दिन तक वहां पे रह सकता है क्योंकि वहाँ पे रहने के लिए थोड़ा मुश्किल है क्योंकि हालात थोड़े अलग हैं और प्रित्री जैसे हालात उस स्टेशन में क्रिये किये जाते हैं जैसे कि जो एस्ट्रोनोट हैं उनकी सेहर के गलत रसक ना पढ़ें वैज्यानिकों के रहने, आराम करने, आफेस का काम करने और स्पेस साइन्स से जुड़ी रिसर्च के लिए बनाई गई जगों को मिला कर देखें तो ISS लगभग पांच बेडरूम वाले घर के बराबर है और इसमें वो सभी सुविधाय मौजूद होती हैं जो धर्ती पर एक सामाने जीवन जीने के लिए जरूरी है इसमें एक समय पर छे लोग आराम से रह सकते हैं स्पेस में ग्रिविटेशनल फोर्स काम नहीं करता यानि प्रित्वी की तरह आप स्पेस में खड़े नहीं हो सकते सीधे शब्दों में समझें तो अगर आप स्पेस में खड़े होते हैं तो आप हवा में टैरते रहते हैं ऐसे में चलना फिरना, खाना पीना, ट्वालेट जाना जैसे रोजाना के कामों को करने में काफी दिकतों का सामना करना पड़ता है इसलिए स्पेस में भेजे जाने से पहले सभी एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेनिंग दी जाती है और उन्हें विशेश दोर पर तयार किया जाता है हाला कि कुछ महीनों के बाद अंतरक्षी यात्रियों और वैज्ञानिकों को पृत्वी पर वापस आना पड़ता है क्योंकि कुछ समय के बाद उन्हें कई तरह की समस्याएं होने लगती है हमारे एस्ट्रोनॉट को बहुत तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है खासकर आप देखें कि पृत्वी पर जब हम रहते हैं तो एक पृत्वी का जो गृता का शुनिंग बाल है वो हमारी शरीर पर भी काम करता है तो और उसी के अनुसार हमारे जो बॉड़ी के जो मसल्स हैं वो डवलप होते हैं तो वहां पर क्योंकि ग्रविटी नहीं है तो मसल्स जो हैं बहुत हमारे कमजोर हो जाते हैं तो इसलिए उनको उस सही अवस्ता में रखने के लिए बहुत एक्सराइज करनी पड़ती है हमारे एस्टरोट जो वहां जाते हैं उनको उससे जाने से पहले ट्रेंड किया जाता है और दूसरा यहीं कि जैसे मैंने कहाँ कि वहां की माइक्रोग्राविटी है तो बॉडी हमारी बॉडी का जो फ्यूड है जो तरल पडारत है वो उपर जो है जाने की कोशिश करता है और उसके अरुसरार क्या होता है कि हमारे आँखों में और मस्टिच में जो है एक तरी के प्रेशर जो है बुड़ता है जो कि हमारे आँखों की आँखों में देखने में दिक्तत हो सकती है या ब्रेन में जैसे कहें कि जलूज उस तरह की वस्ता तो उसके लिए भी बहुत स्पेस स्टेशन में अलग लग समय में रह चुके हैं अंत्रिक्ष के कई रहस्यों को जागर करने में भी आई एसस ने अपनी एहम भूमी का निभाई है